Hello guys, welcome to my S Y education for mission channel. Today I am present family and friends. हमारे जो इन्वायरमेंट पर्यावरण के जो है फ़र्स्ट टॉपिक हमारे सिलेबस में दिया हुआ है कि परिवार और मित्र, उससे लेकर के मैं मोस्ट एमसीक्यू लेकर के प्रेजेंट हूँ। तो चलिए देखिए, इसमें पहला प्रश्न है, यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए और नोटिफिकेशन इजी से आपको सबसे पहले प्रोवाइड हो जाएँगे। अब से मैं NCERT बेस पे सारे सिलेबस को कंप्लीट करने वाली हूँ। तो यहाँ पे देखिए, बच्चों के समाजीकरण का पहला पार्ट कहाँ से प्राप्त होता है? तो परिवार से होता है। एज नेक्स्ट है कि एकल परिवार से तात्पर्य है, तो वैसे भी परिवार टू टाइप्स के होते हैं, ज्वाइंट फैमिली होती है, न्यूक्लियर फैमिली होती है, संयुक्त परिवार होते हैं, एकल परिवार होता है। तो जैसे कि यहाँ पे कहा गया कि एकल परिवार से तात्पर्य है, न्यूक्लियर फैमिली से तात्पर्य यह है कि जिसमें माता पिता और उनके बच्चे, कहा जाता हम दो हमारे दो, तो वो हो जाएँगे एकल परिवार। तो नेक्स्ट हमारा सेकंड थर्ड प्रश्न बन रहे हैं कि भारत में लड़के व लड़कियों की विवाह की न्यूनतम योग्यता कितनी, आयु कितनी होनी चाहिए? तो 21 वर्ष से 18 वर्ष तक होनी चाहिए। नेक्स्ट है प्राथमिक समाजीकरण है, तो इसका उत्तर हो जाएगा शुरुआती आयु में परिवार एवं मित्रों से सीखना, प्राथमिक समाजीकरण। नेक्स्ट है मानव शरीर में जो है मानव रुधिर वर्ग की खोज सर्वप्रथम कौन वैज्ञानिक किया? लैंड स्टीनर ने किया। नेक्स्ट है परिवार कितने प्रकार के होते हैं? एज हम ऊपर एक्सप्लेन कर चुके हैं, दो प्रकार के होते हैं। पहला जो है संयुक्त परिवार, दूसरा एकल परिवार। तो नेक्स्ट हम देखेंगे जिस परिवार में जो है दादा दादी नाना नानी ताऊ ताई बुआ मामा मामी ईटीसी सब होते हैं उन्हें संयुक्त परिवार कहते हैं। एकल परिवार किसे कहते हैं? जिनकी जनसंख्या महँगाई और कलह, ए, एकल जे, जिसमें एकल परिवार माता पिता और उनके बच्चे होते हैं, एकल परिवार कहते हैं। और नेक्स्ट प्रश्न बन रहा है कि एकल परिवार के अधिक प्रचलित होने के क्या कारण है? तो जनसंख्या, महँगाई और कलह। लंबे परिवार होते हैं, डेली उस डे बाय डे उसमें क्या कलह होते जाते हैं और महँगाई की वजह से आवश्यकता की पूर्ति नहीं हो पाती है, इस वजह से जनसंख्या के वजह से परिवार छोटा होता जा रहा है। नेक्स्ट है कि किसी भी परिवार को दर्शाया जाता है, कैसे दर्शाया जाता है? पारिवारिक वृक्ष से दर्शाया जाता है। नेक्स्ट है कि परिवार की परिकल्पना के पीछे आधारभूत तथ्य है तो मानव का सामाजिक प्राणी होना। और नेक्स्ट है कि संयुक्त परिवार में आश्रित व्यक्तियों की देखभाल में कोई परेशानी नहीं होती क्योंकि आश्रितों में शामिल होते हैं।
वृद्ध अवस्था वाले व्यक्ति और बच्चे दोनों की अगर संयुक्त परिवार है तो देखरेख करने के लिए अगर माता पिता नहीं है तो अन्य परिवार के सदस्य कर सकते हैं। नेक्स्ट है, समर रक्त संबंध का उदाहरण किस प्रकार के परिवार में परिलक्षित होता है? तो एकल एवं संयुक्त परिवार में। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा, प्रश्न भी अच्छी है तो आपके काम की है, आप मिस न करें। तो मैं अलविदा लेती हूँ। इसी तरह की वीडियो के लिए लाइक कमेंट करते रहिए। तो।